आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे JavaScript को ब्राउजर में किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है। हम लोग देखेंगे किस तरह से HTML, CSS और JavaScript का यूज़ करके ऐप्स को बनाया जाता है। अभी तक जितना भी काम हमने किया उसमें हम लोगों ने Replit पर JavaScript की टेम्पलेट का इस्तेमाल किया था, लेकिन अब हम लोग HTML, CSS और JavaScript की टेम्पलेट का यूज़ करेंगे और देखेंगे कि HTML, CSS, JavaScript का प्रयोग करके कैसे कंसोल काम करेगा। जितने भी JavaScript के कॉन्सेप्ट्स अभी तक हमने सीखे, देखेंगे किस तरह से वो काम करेंगे। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में and let's get started. So guys, अब मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ JavaScript का यूज़ जहाँ पर मुख्य रूप में किया जाता है उसके बारे में, और वो है हमारा ब्राउज़र। तो JavaScript in the browser chapter six में हम लोग पढ़ने वाले हैं और सीखने वाले हैं, समझने वाले हैं और देखेंगे कि क्या-क्या ऐसी चीज़ें हैं जो कि हम लोगों को ध्यान में रखनी चाहिए जब हम JavaScript को ब्राउज़र में इस्तेमाल कर रहे हैं। JavaScript was initially created to make web pages alive. Initially जो JavaScript का निर्माण हुआ था वो वेब पेजेस को ज़िंदा करने में किया गया था, यानी कि JavaScript का निर्माण किया गया था एक वेब पेज को बनाने के लिए और उसमें जान डालने के लिए। जान डालने का क्या मतलब है? जैसे कि मैं Replit में आता हूँ, अगर मैं यहाँ क्लिक करूँगा, मैं रन पे क्लिक करूँगा तो ये रन हो जाएगा, ठीक है। एक तरह से एक एक्शन लिया जा रहा है जब मैं इस बटन पे क्लिक कर रहा हूँ तो, तो ये किस तरह से किया जा रहा है, ये कैसे किया जा रहा है, ये JavaScript की सहायता से किया जा रहा है। अगर मैं यहाँ पर राइट क्लिक करूँगा, इंस्पेक्ट पर जाऊँगा, तो ये सब चीज़ें खुल रही हैं। कुल मिलाकर एक हमारा जो गूगल क्रोम है वो भी एक प्रोग्राम ही है। तो प्रोग्राम कुछ काम करता है यूज़र के एक्शंस के अनुसार। उसी तरह अगर हम चाहते हैं कि यूज़र के एक्शन के अनुसार हमारी वेबसाइट काम करे, हमारा वेब पेज काम करे, तो JavaScript को हम लोग ब्राउज़र में इस्तेमाल करते हैं। अभी तक हम लोगों ने plain and simple JavaScript Replit में देखी थी, यानी कि हम लोगों ने ये नहीं देखा था कि ब्राउज़र पर किस तरह से इस्तेमाल किया जा सकता है JavaScript को। एक बहुत ही हल्की सी झलक देखी थी हमने डेफिनेटली, बट हमने इस चीज़ को बहुत डिटेल में नहीं देखा था। अब हम लोग इसको बहुत डिटेल में देखने वाले हैं। अब देखो क्या होता है, किसी भी एक वेबसाइट में HTML, CSS और JavaScript होती है। जब मैं कहता हूँ HTML, CSS और JavaScript होती है, मेरे कहने का मतलब है कि HTML किसी भी एक वेब पेज का स्केलेटन होती है। फॉर एग्जांपल, अगर मैं यहाँ पर राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट करूँ और मैं इस पेज में से JavaScript को हटा दूँ, तो यहाँ पर आप देखो कि ये जितने भी स्क्रिप्ट टैग्स हैं अगर वो मैं हटा दूँ, यहाँ पर ये स्टाइल टैग है, स्टाइल टैग है, इनफैक्ट अगर मैं स्टाइल टैग हटा दूँ कुछ इस तरह से, तो आप लोग देखो क्या होगा। ठीक है, मैं यहाँ पर सारे स्टाइल टैग्स को हटाना चाहता हूँ। मैं हेड के अंदर से भी सारे स्टाइल्स को हटा दूंगा। यहाँ पर भी कुछ स्टाइल टैग्स होंगे तभी कुछ स्टाइल्स हमें देखने को मिल रहे हैं। तो देखो जैसे जैसे मैं स्टाइल्स हटाता जा रहा हूँ वैसे वैसे इस पेज को प्रॉब्लम होती रहेगी। और यहाँ पर देखो मैंने फाइनली सारे स्टाइल्स इस पेज में से हटा दिए हैं और मेन स्टाइल भी जब मैं हटा दूंगा और स्क्रिप्ट हटा दूंगा तब आप देखना क्या होगा। ये देखो मैं ये सारी स्क्रिप्ट्स और जो स्टाइल शीट्स हैं उनको हटा रहा हूँ और आप लोग देखो कि ये पेज ब्रेक होना स्टार्ट हो गया। ठीक है, अब यहाँ पर आप लोग देखो C D N dot Replit dot com से ही जो JavaScript आ रही है और ये जो मैंने सारी CSS यहाँ से हटा दी है, इसको हटाने के बाद देखो इस पेज की क्या हालत हो गई। आप देख रहे हो क्या हालत हो गई इस पेज की। तो जो HTML होता है वो प्लेन एंड सिंपल स्केलेटन होता है किसी भी एक वेब पेज का, और हमारा जो CSS होता है वो स्टाइलिंग करने के काम आता है और JavaScript पेज में जान डालने के काम आती है, यानी कि लॉजिक को डालने के काम आती है। तो अभी तक जो हमने रैपल बनाई थी वो थी सिर्फ JavaScript के बारे में, उसमें सिर्फ JavaScript चलती थी, लेकिन अब जो हम रैपल बनाने वाले हैं उसमें HTML, CSS और JavaScript तीनों चलने वाले हैं। तो मैं इस पेज को रिलोड करूँगा ताकि इसका HTML, CSS, JavaScript तीनों चीज़ें लोड हो जाएँ, और आप लोग को दिखाऊंगा कि एक नई रैपल मैं एक नई टेम्पलेट के साथ कैसे बनाऊंगा। तो अभी तक जो टेम्पलेट मैंने यूज़ करी थी वो थी Node.js। अब मैं करूंगा HTML, CSS, JavaScript। तो मैं यहाँ पर क्रिएट पर जाऊंगा और मैं यहाँ पर सर्च करूंगा HTML, CSS and JavaScript, और ये यहाँ पर आ जाएगी। टेम्पलेट मुझे क्यों नहीं मिल रही है भाई, क्या दिक्कत आ रही है? HTML, HTML, CSS, JS, ये देख रहे हो आप लोग। तो HTML, CSS, JS में मैं यहाँ पर आ गया हूँ और मैं यहाँ पर लिखूँगा twenty three underscore J S in the browser, ठीक है, जे एस ब्राउज़र, कुछ इस तरह से मैं लिख दूंगा और क्रिएट रैपल पर क्लिक करूंगा और ये रैपल क्रिएट हो जाएगी। अब देखना ये रैपल कैसे डिफरेंट है हमारी पुरानी रैपल से, ठीक है। इसमें तीन फाइल्स हैं, index dot H T M L, script dot J S और स्टाइल डॉट सी एस एस। और मैं इसको रन करूंगा तो यहाँ पर मेरी पूरी वेबसाइट आएगी। अब ये रैपल एक वेबसाइट है, आप यहाँ क्लिक करके इस वेबसाइट को न्यू टैब में भी खोल सकते हैं, ठीक है, न्यू टैब में भी आप लोग खोल सकते हैं। और आप लोग देखो यहाँ पर कि अगर मैं मान लो जाल देता हूँ यहाँ पर बॉडी बैकग्राउंड रेड, अब ये CSS का ट्यूटोरियल नहीं है बट मैं आपको बताना चाहता हूँ बैकग्राउंड रेड करने से इस पेज का बैकग्राउंड रेड हो जाएगा और आप लोग देखो कि ये रेड हमें दिख रहा है बैकग्राउंड, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर क्या किया, CSS को ऐड कर दिया सिंपली। अब यहाँ पर अगर मैं स्क्रिप्ट डॉट जे एस की बात करूँ, अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ अलर्ट हेलो, तो यहाँ पर क्या होगा कि जैसे ही इस पेज को लोड किया जाएगा तो यहाँ पर हेलो लिख कर आएगा, ठीक है। तो HTML रिस्पॉन्सिबल होता है पेज के स्केलेटन के लिए, JavaScript रिस्पॉन्सिबल होती है पेज में जान डालने के लिए, और CSS रिस्पॉन्सिबल होती है पेज में स्टाइलिंग करने के लिए, जैसे कि किस चीज़ का क्या कलर रहेगा, क्या चीज़ में कितनी पैडिंग होगी, ये सारी की सारी चीज़। तो यहाँ पर अगर मैं नोट्स में वापस आ जाऊँ तो आप लोग को देखो मैंने लिखा है कि JavaScript was initially created to make web pages alive, web pages में जान डालने के लिए JavaScript को बनाया गया। JavaScript can be written right in a web page HTML to make it interactive. किसी भी HTML page को इंटरैक्टिव बनाने के लिए हम उसके अंदर JavaScript यूज़ कर सकते हैं। Browser has an embedded engine called the JavaScript engine और the JavaScript run time. Browser में एम्बेडेड इंजन होता है जिसको JavaScript इंजन कहते हैं या फिर JavaScript रन टाइम कहते हैं। JavaScript ability in the browser is very limited. JavaScript browser में जो जो चीज़ें कर सकती है वो बहुत लिमिटेड होती हैं और यूज़र सेफ्टी को प्रोटेक्ट करने के लिए उनका लिमिटेड होना ज़रूरी भी है। फॉर एग्जांपल JavaScript आपके कंप्यूटर के अंदर जो फाइल्स डाउनलोडेड है उनको रीड नहीं कर सकती। JavaScript आपके कंप्यूटर के अंदर एक वायरस स्कैन रन नहीं कर सकती। ऐसा नहीं है कि मैं एक वेबसाइट बनाता हूँ जो कि आपके कंप्यूटर को स्कैन कर दे। तो इन ब्राउज़र JavaScript की बहुत ज़्यादा लिमिटेशंस होती हैं। ऐसा नहीं है कि मैं आपके कंप्यूटर की फाइल्स को रीड कर लूँगा। अगर ऐसा हो गया तो फिर क्या होगा कि कोई भी इंसान एक ऐसी वेबसाइट बना देगा जो अलग अलग क्लाइंट्स की वेबसाइट को रीड करे। तो ऐसा कोई भी इंसान नहीं चाहेगा जो कि वेबसाइट विजिट करेगा। मैं किसी ऐसी वेबसाइट को विजिट नहीं करूँगा जो कि मेरा डेटा चुरा ले, ठीक है। ना ही मैं कोई ऐसी वेबसाइट को विजिट करूंगा जो कि मेरा डेटा जो दूसरी साइट्स पर है, for example Facebook dot com पर है या फिर मेरा डेटा जो जी मेल डॉट कॉम पर है, मैं नहीं चाहता कि दूसरे लोग देखें उसको, तो इसीलिए इन Browser JavaScript ये काम नहीं कर सकती। तो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है for example web page at Google dot com, मान लो किसी ने गूगल डॉट कॉम बना दिया, गूगल डॉट कॉम के जैसा ये गूगल डॉट कॉम, और कोई इंसान कंफ्यूज हो जाए अगर, तो उसको लगेगा कि यार ये तो गूगल डॉट कॉम है, ठीक है, वो जाएगा इस वेबसाइट पर, बट एक्चुअली ये वेबसाइट मान लो चोरी कर रही है डेटा को कोट्सवेयर डॉट कॉम से, इस, इस वेबसाइट पे जो डेटा है उसको अगर ये कॉल करने की कोशिश करेगी तो क्या होगा, वहाँ से इन्फॉर्मेशन को चुराया जा सकता है ना। तो हम नहीं चाहेंगे कि हमारी एक वेबसाइट का डेटा दूसरी वेबसाइट के डेटा को एक्सेस करे, ना ही हम, आप ये चाहोगे कि एक वेबसाइट आपके दूसरे वेबसाइट के डेटा को जो है पुल करे और उसके साथ कुछ एनालिसिस करे, ये भी आप कभी नहीं चाहोगे। तो इन Browser JavaScript की ये सारी लिमिटेशंस होती हैं। अब डेवलपर टूल्स की बात कर लेते हैं। डेवलपर टूल्स क्या है? Every browser has some developer tools which makes a developer's life a lot easier, ठीक है। जब आप डेवलप कर रहे हैं और राइट क्लिक करके आप इंस्पेक्ट पे जाएंगे तो ये कुछ डेवलपर टूल्स आप लोग को देखने को मिलते हैं। इनको मैं ज़रा आप लोग को समझा देता हूँ। सबसे पहला एलिमेंट्स है जिसमें कि आपको सारे एलिमेंट्स देखने को मिलते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप हेलो वर्ल्ड को यहाँ पर देखना चाहते हैं कहाँ पर है ये, तो आप इस एरो पर क्लिक कर सकते हैं और फिर हेलो वर्ल्ड पर क्लिक कर सकते हैं और ये यहाँ पर आपको ले जाएगा कहाँ पर आपका ये एलिमेंट है। तो देखो यहाँ पर ये एलिमेंट यहाँ पर मेरा दिखाई पड़ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर सारे एलिमेंट्स होते हैं। अगर मैं कुछ और एलिमेंट्स ऐड कर दूँ, मान लो मैं यहाँ पर इस अलर्ट हेलो को ज़रा मैं हटा देता हूँ, मान लो मैं अपने HTML में आकर कुछ और चीज़ें ऐड करूँ, मान लो मैं एक डिव टैग ऐड करूँ और इस डिव के अंदर लेटेस्ट से मैं आ, लिखता हूँ this is me और सेव करता हूँ इसको, रिलोड करूँगा, डेफिनेटली this is me यहाँ पर रिफ्लेक्ट तो हो जाएगा। लेकिन अगर मैं देखना चाहता हूँ कि this is me कहाँ पर है तो मैं यहाँ एरो पर क्लिक करके this is me पर क्लिक कर सकता हूँ, नहीं मुझे दिखा देगा यहाँ पर है। तो मेरी पूरी HTML जो कि रेंडर होकर बनी है वो यहाँ पर दिखाई दे रही है, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या होगा कि मैं अपनी JavaScript को यहाँ पर लोड कर पा रहा हूँ, CSS को लोड कर पा रहा हूँ, ये पूरी HTML है। तो एलिमेंट्स के अंदर सारे एलिमेंट्स आपको दिखाई पड़ेंगे, सौ बात की एक बात। कंसोल के अंदर क्या होगा, कंसोल के अंदर आप लोग को सारे एरर्स, जैसे कि मुझे एक एरर दिख रहा है, क्यों दिख रहा है हम आगे बात करेंगे, ये एरर मुझे देखने को मिल रहा है और उसी के साथ साथ मुझे यहाँ पर कुछ वार्निंग्स वगैरह देखने को मिल रही हैं। और अगर मैं यहाँ पर लिख देता हूँ मान लो कंसोल डॉट लॉग, मान लो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ console dot log hey Harry, save करके रिलोड करूँगा तो वो भी मुझे कंसोल में देखने को मिलेगा। तो कंसोल में हमारे सारे मैसेजेस लॉग्ड होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हे हैरी देखने को मिलेगा, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे नेटवर्क टैब की। जो जो इंपॉर्टेंट टैब्स हैं इसमें से मैं वो सब आप लोग को बता रहा हूँ। बस नेटवर्क टैब के अंदर अगर आप लोग देखो तो जितनी भी नेटवर्क रिक्वेस्ट मेरी जा रही है वो सब यहाँ पर मुझे दिखाई पड़ रही है, ठीक है। आप देख रहे हो ना, यहाँ पर जितनी भी नेटवर्क रिक्वेस्ट है वो सारी मुझे देखने को मिल रही हैं। इसके बाद परफॉर्मेंस टैब है, performance tab, memory tab, application tab, ये बाकी की जो टैब्स है इसको मैं आपको बताऊंगा। लाइट हाउस के बारे में बताता हूँ कि ये आपकी एक रिपोर्ट जनरेट करती है जो कि ये बताती है कि आपकी वेबसाइट कितनी तेज़ लोड हो रही है, क्या आपकी वेबसाइट में इंप्रूवमेंट्स किए जा सकते हैं, ठीक है, आई होप कि आप लोगों को पता चल गया इन सारी टैब्स के बारे में। और यहाँ पर मैंने तीन टैब्स के बारे में लिखा है जो सबसे इंपॉर्टेंट है, एलिमेंट्स, कंसोल और नेटवर्क। कंसोल में सारे एरर्स एंड लॉग्स को लिखा जाता है, एलिमेंट्स में सारे HTML एलिमेंट्स होते हैं, फिर यहाँ पर नेटवर्क में सारी हमारी नेटवर्क रिक्वेस्ट होती है और हम उनको देख सकते हैं कि नेटवर्क रिक्वेस्ट किस तरह से गई है। ठीक है, हम और देखेंगे नज़दीकी से नेटवर्क रिक्वेस्ट को आने वाले वीडियोज़ में। I can also write JavaScript commands in the console, मैं JavaScript कमांड्स भी कंसोल में लिख सकता हूँ। ठीक है, आने वाली वीडियोस में स्क्रिप्ट टैग के बारे में देखेंगे और हम लोग देखेंगे कि किस तरह से इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने Playlist एक्सेस नहीं करी है JavaScript की तो उसको ज़रूर कर लेना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.